गुरु भगवान के शुक्राने हैं। अच्छा, कुछ अनुभव की बातें शेयर करें। ऐसा देखा जाता है कि किसी से अगर ये कहें कि भगवान हैं, भगवान इस दुनिया के मालिक हैं, सब चलाते हैं, वे ही सब कराते हैं, सारी शक्ति सामर्थ्य उन्हीं की है, ऐसा बोलते हैं, तो वो ये पूछते हैं कि भगवान दिखते तो हैं नहीं, हम कैसे मान लें कि भगवान हैं? उनके लिए एक उदाहरण हम ले सकते हैं, अगर उन लोगों के आ, समझ में आए, हम समझा सकें। उदाहरण है कि जब आप जनवरी के महीने में, दिसंबर लास्ट जनवरी के महीने में कभी गाड़ी में निकलते हों, दूर कहीं सड़क लंबी चली जा रही है और चारों तरफ खेत ही खेत हैं, हरे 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 हरे, वहाँ रुक कर के कोई खेत का किसान वहाँ खड़ा हो तो ये आप पूछेंगे कि भाई ये क्या है, ये हरा हरा सब जो खड़ा है? वो किसान कहता है गेहूं है साहब। गेहूं है? इसमें तो एक गेहूं नहीं दिख रहा, हरा हरा घास जैसी दिख रही है, इतनी बड़ी छः इंच की घास है, कहीं आठ इंच की घास है, घास दिख रही है हमें, गेहूं तो कहीं नहीं दिख रहा इसमें। गेहूं जब नहीं दिख रहा तो हम कैसे मान लें कि आप कह रहे हो गेहूं है? तुम ये कैसे कह रहे हो गेहूं है? तुम ये कहो ये घास है, हरी घास है, बाद में इस पर गेहूं आएगा तो चलो हमें, नहीं साहब गेहूं है ये। उसको इतना पक्का है कि ये गेहूं है और हमको एक दाना नहीं दिखता उसमें। वो गेहूं की फसल है और समय आने पर मार्च में, अप्रैल में ये सारा पक कर के गेहूं की बालें लग जाएंगी उसमें ऊपर, और फिर उसको वो लोग काट करके गेहूं अलग कर लेंगे, भूसे को अलग कर देंगे, गेहूं निकल आएगा। तो वो जब कह रहा है उस हरी हरी घास को देखकर जो छः इंच बड़ी है कि गेहूं है, वो गलत नहीं कह रहा, वो अपने अनुभव से कह रहा है। उसने देखा है पहले, अपने माता पिता को कहते हुए सुना है। अब हम अपनी बात लें, जब गुरु कहते हैं कि सर्वत्र भगवान हैं तो हमको तो नहीं दिखते, लेकिन वो अपने अनुभव से, अपने गुरु के कहे अनुसार बात को मानने से वो कहते हैं कि भगवान सर्वत्र हैं, उनके गुरु ने बताया।
हमको हमारे गुरु ने बताया भगवान सर्वत्र है। किसान का लड़का पहली बार फसल देख रहा है मान लीजिए, तो उसको तो नहीं मालूम ये गेहूं है, पर पिता की बात को मान लेता है कि हाँ ये गेहूं है। टीचर जब ए लिखती है पहली बार बोर्ड पर, तो हमको तो नहीं पता होता कि क्या लिख रही है, एक लाइन यूँ खींची, एक लाइन यूँ खींची और एक लाइन से काट दिया। वो कहती है ए, हम मान लेते हैं ये ए है। टीचर जब हिंदी में लिखती है अ, तो हम मान लेते हैं ये अ है, अ आ ओ ओ, ऐसे वो लिखती जाती है, हम मानते जाते हैं। किसी भी लैंग्वेज की टीचर हो, जब वो कोई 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 लेटर लिखती है तो उस लेटर को प्रोनाउंस करती है तो सुनने वाले बच्चे उसको रिपीट करते हैं, मान लेते हैं। जब हम दुनिया के लोगों से कहते हैं कि सर्वत्र भगवान हैं, तो वो कई प्रश्न खड़े कर देते हैं। या हम ये कहते हैं कोई भी काम जब हुआ तो हमने कहा ये काम भगवान ने कराया, तो वो कहते हैं भगवान ने कराया, तुमने किया? भाई ये तो आपने किया काम, आप कह रहे हो भगवान ने कराया, हमें नहीं समझ में आता, हम नहीं मानते भगवान। तो उनको कोई बताने वाला नहीं मिला पहले जब वो छोटे थे, ये दुनिया भगवान की है, सब कुछ भगवान का है, यहाँ भगवान हैं, सब कुछ हैं, मालिक हैं, हमारे अपने हैं, हम उन्हीं से आए हैं, हम उन्हीं के हैं, वो हमारे हैं, हम उन्हीं का अंश हैं, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, ममे वांशो जीव लोके जीव भूत सनातना। ये जीव इस संसार में मेरा ही अंश है, भगवान ने गीता में कहा। सब मम प्रिय सब मम उपजाए, ये रामायण में कि सब मेरे प्रिय हैं, सब मेरी संतान है, मेरे अपने हैं, मेरे उपजाए हुए हैं, मेरे पैदा किए हुए हैं, मेरे हैं। तो भगवान कह रहे हैं कि तुम सब मेरे हो। हम भगवान की बात भी नहीं मानते। हम जो समझदार हैं, ज्ञानी हैं, संत लोग हैं, उनकी बात नहीं मानते। माँ बाप ने कभी कहा होगा देखो ये भगवान है, हाथ जोड़ो, तो हमने पता नहीं क्या सोचा होगा और हमने हाथ नहीं जोड़े और कुछ उल्टा सीधा कहकर वहाँ से भाग गए।
अगर डर की वजह से हाथ जोड़े हों और कहा हो, बोला हो भगवान, तो डर की वजह से, लेकिन अंदर में नहीं माना। खैर, तो अगर कैसे भगवान हैं, सर्वत्र भगवान हैं, तो गुरु ने प्रमाण दिया कि जैसे गेहूं की फसल में एक गेहूं का दाना नहीं है, पर किसान को कितना पक्का विश्वास है कि ये सब गेहूं है। इसी तरह जब गुरु, संत, महात्मा लोग, महापुरुष लोग अध्यात्म की किताबें कह रही हैं कि भगवान सर्वत्र हैं, मालिक हैं संसार के, तो हम मान लें, समझ लें, भगवान कराते हैं सब। और भगवान तो इतने दयालु और कृपालु हैं, हमारी हजार गलतियों को माफ़ करते हैं। लेकिन एक कहावत है ना, जब पानी हद से गुजर जाता है तो नुकसान कर देता है। हमारे ही अहंकार जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमारा ही नुकसान कर देता है। अहंकार को नीवा करने का उपाय सरल ही है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि भगवान आप हैं, मैं नहीं हूँ। इस बात को हम दिन में जितनी बार याद आ जाए कह दें, हे नाथ आप हैं, मैं नाम की कोई चीज़ नहीं है, मैं नहीं हूँ। दिन में कई बार कह दें, हे नाथ मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं। हे नाथ मैं आपको भूलूँ नहीं, आप हैं, मैं नहीं हूँ। इस संसार में मैं ऐसे रहूँ जैसे संसार आपका है, सब कुछ आपका है, मेरा अपना कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, एक आप मेरे हैं बस, मेरा इस संसार में कुछ भी नहीं है। अब जहाँ हम रहते हैं वहाँ सेवा करके रहते हैं, प्रेम से रहते हैं। अब कोई कह सकता है हमारा तो लड़ाई झगड़ा भी हो जाता है घर में, तो लड़ाई झगड़ा देखिए ऐसा है कि सहज है, दो जनों में नहीं बनती है, कुछ कहन सुनन हो जाती है, वो एक अलग बात है। लेकिन जो थीम है हमारा, जो सब्जेक्ट है, वो ये है कि ये संसार भगवान का है, यहाँ सब कुछ भगवान का है, घर परिवार ये वो सब कुछ भगवान का है, और मैं नाम की कोई चीज़ नहीं है। अगर मैं कुछ हूँ तो मैं भगवान का हूँ, बस, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं हूँ। मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। किसी भी बात का अहंकार करना मूर्खता है। कुछ नहीं मिलेगा यहाँ संसार में, कुछ नहीं मिलेगा। कितना ही हम कहें घर मेरा है, घर मेरा है कहना अहंकार है।
कुछ लोगों को हम अपना कहते हैं, ये पति मेरा, पत्नी मेरी, बच्चा मेरा, पैसा मेरा, सामान मेरा, या मेरा मेरा जो कहते हैं, ये सब अहंकार का एक रूप है और यहाँ कुछ भी हमारा नहीं है। एक दिन सब छूट जाता है, एक दिन आता है जब सब छूट जाता है। तो वो दिन को याद करके बात को समझ लेना चाहिए कि इस संसार में हमारा कुछ भी नहीं है और हम भी किसी के नहीं हैं, हम केवल भगवान के हैं और भगवान हमारे हैं। ये अंदर की बात है। बाहर जहाँ रहते हैं आप सेवा करिए, हमारा सेवा भाव हो, प्रेम का भाव हो, ज़्यादा अपनी न चलाएं, कुछ नहीं मिलता। होगा वही जो राम रच राखा। अपनी चलाने से दुख मिलता है, अपनी मैं करने से दुख मिलता है, परेशान हम ही होते हैं, हम ही को ताड़नाएं पीड़ाएं मिलती हैं। तो हे नाथ, मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं, ये सबसे बढ़िया बात है। और भगवान की जो याद है, गीता में भगवान कहते हैं, सही अर्जुन सब समय में मेरा स्मरण कर, वो सारे भय और दोषों को दूर करने वाली है भगवान की याद। भगवान ने भक्त के लिए कहा वो भय रहित होता है, क्योंकि वो मानता है कि मेरे साथ मेरे भगवान है। When God is with me, who can be against me? When God is for us, who can be against us? भगवान हमारे साथ हैं तो हमारा कोई क्या बिगाड़ सकता है। लेकिन कहने की बात नहीं, ये मानने की बात है। एक बात मुझे अक्सर लगती है, भक्ति में भाव कैच किया जाता है। गुरु जितना बोलते हैं सारा सुनने की और याद करने की ज़रूरत नहीं होती। गुरु क्या कह रहे हैं वो भाव कैच करना होता है। मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। रटने से कुछ नहीं होगा, पर ये फील होने लगे कि मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। भक्ति में भाव कैच किया जाता है, ज्ञान में शब्द कैच किए जाते हैं। गुरु क्या कह रहे हैं उन शब्दों को कैच कीजिए। जैसे गुरु ने कहा तुम आत्मा हो, शरीर नहीं। अब कैसे शब्दों को कैच कीजिए और उसका विश्लेषण कीजिए, कैसे मैं आत्मा हूं, कैसे मैं शरीर नहीं हूं।
अनेक जन्मों की याद आ जाए तो हम बता रहे हैं कि तब उस जन्म में मैं राजा था, उस जन्म में मैं प्रीस्ट था, उस जन्म में मैं पंडित था, उस जन्म में मैं भिखारी था, उस जन्म में मैं जानवर था। जानवर का रूप भी बता देंगे आप। कई लोगों ने बताया जब पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया कि मैं पेड़ हूँ, मैं केले का पेड़ हूँ, एक ने बताया था, वो याद मुझे आ गया, केले का पेड़ हूँ। अब इतना कॉन्फिडेंस है वो कह रहे हैं, जिस समय वो रिग्रेशन में है, आप उनसे बात कर रहे हैं, वो आपको जवाब दे रहे हैं, आप कहाँ खड़े हो कि मैं खड़ा हूँ, बड़ी ज़ोर की धूप है, मैं खेत में खड़ा हूँ। खेत में खड़े हो, किसान होगा कोई, तो क्या हो आप, क्या बनकर खड़े हो? बोले मैं केले का पेड़ हूँ। अरे भगवान। तो ये सिद्ध होता है कि हम ही लोग चौरासी लाख योनियों में होकर आ रहे हैं। एक ने देखकर बताया था मैं वेल मछली हूँ, कितनी बड़ी वेल मछली, और मैं छोटी मछलियों को खा रहा हूँ। कई लोगों ने बताया अपने अपने जानवर रूप को, कई लोगों ने बताया। अब क्या हम वो शरीर हैं? वो तो नहीं रहे, पर हम रहे, बताने वाला रहा, और वही बताने वाला इस शरीर में मौजूद है। हम सब जो हैं वो हम बताने वाले शरीर में मौजूद हैं, और एक दिन जब ये शरीर छूटेंगे, अगले जन्म में हम बता देंगे कि पिछले जन्म में मैं ये था, पर वो शरीर नहीं है, अब शरीर दूसरा है। तो ये कौन है जो रहता है? तो गुरु ने बताया वो आत्मा है, शरीर नहीं हो तुम, शरीर तो मर जाने वाला है, एक दिन मिला एक दिन छूट जाएगा, तुम आत्मा हो। तो एक गुरु ने प्रूव करके बताया। तो वहाँ गुरु के शब्दों को कैच करना होता है, भाव की ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है वहाँ, भाव से काम नहीं बनेगा, व्याकरण और शब्दों से काम बनेगा, समझ आएगा, बुद्धि वहाँ खुलती है, विकास होता है बुद्धि का। भक्ति में भावनाओं का विकास होता है, भाव प्रधान है। जितना आप दिल से भगवान को पुकारेंगे, रोएंगे, हे नाथ, या पुकारेंगे हे नाथ मुझे आपके दर्शन कैसे हों, मुझे कैसे आपकी लालसा लगे, मुझे मुझे आपके प्रति प्रेम कैसे बढ़े मेरा, जो जो आप कहना चाहते हैं अंदर से कहेंगे दिल से, तो भगवान सुनते हैं। भगवान भावग्राही हैं, शब्दग्राही नहीं है, भावग्राही हैं, भाव को पकड़ते हैं भगवान। भाव का भूखा हूं मैं, भाव ही एक सार है, भाव से मुझको भजे जो, उसका बेड़ा पार है। अब भगवान कहते हैं कि देखो शरीर मिला है तुमको, तुम तो आत्मा हो, या मैं भगवान का हूं, भगवान मेरे हैं, मैं भगवान का अंश हूं, मैं भगवान का अंश हूं। आत्मा कहिए, अंश कहिए, कैसे भी कहिए।
तो भगवान कह रहे हैं अब तुमने शरीर धारण किया, तुम शरीर में आ गए, शरीर बड़ा हो गया। अब ये शरीर तो दुनिया की धरोहर है, संसार की अमानत है, संसार से मिला है, इसको संसार की सेवा में लगा दो, तब तो संसार का ऋण चुकता हो जाएगा। संसार का है, अगर हम इससे संसार की सेवा न करें तो इस पर ऋण चढ़ता है, सेवा करने से ऋण उतरता है। भगवान गीता में कह रहे हैं, दूसरा अध्याय अड़तालीसवां श्लोक, तो आसक्ति को त्याग कर तथा सिद्धि और असिद्धि में समान बुद्धि वाला होकर योग में स्थित हुआ कर्तव्य कर्मों को कर, समत्व ही योग कहलाता है। देखिए खास बात है, कर्तव्य कर्म कर, फल की इच्छा मत कर। ये कब हो सकता है? जब हम सेवा कर रहे होते हैं तो फल पर दृष्टि नहीं होती, हमारी कर्म पर दृष्टि होती है। फल पर दृष्टि क्या है? बदले में मुझे क्या मिलेगा। गाड़ी में धक्का जब लड़के लगाते हैं, किसी गाड़ी रुक जाया करती थी पहले, आपको याद होगा, और चार लड़के खड़े हैं, आपने कहा भाई साहब जरा धक्का लगा दोगे, दस दस रुपये लेंगे, वो चालीस रुपये निकाल कर आप उनको दीजिए, तब गाड़ी में धक्का लगेगा, तब आपकी गाड़ी स्टार्ट हो और आप चले जाओ। वह फल पर दृष्टि, कर्म पर नहीं है, हमारा सेवा भाव है। आप कहेंगे वाह फ्री में धक्का लगा दें। देखिए जो सेवा वाले होते हैं ना, वो फ्री में ही धक्का लगाते हैं। पैसा तो उनको सेवा रूप से मिल जाता है। वो कहता है अगला, आपने मेरी सेवा करी, अब मेरा नंबर है आपकी सेवा करने का। आप कहेंगे दुनिया में ऐसे लोग मिलते नहीं, सब पैसा लेके भाग जाते हैं। बिल्कुल ठीक है आपका सोचना, आपको ऐसे ही लोग मिलेंगे। लेकिन जो ये सोचता है कि दुनिया में भगवान है मालिक इसके, मैंने कर्म किया ठीक है, इन्होंने नहीं दिया पैसा, ये लेके भाग गए, कोई नहीं, भगवान देंगे, और उनको कहीं ना कहीं से मिलता है और उनका काम चलता है, उनका कोई काम रुकता नहीं है। आप लोगों में बहुत सारे लोग बैठे होंगे जो ये कहेंगे हमारे पास पैसा ज़्यादा नहीं है, लेकिन हमारा कभी कोई काम रुकता नहीं है। ये क्या है? कौन है मालिक? देखिए मालिक की एक पहचान, आज एक मैं वीडियो देख रहा था, उन्होंने दर्शकों से पूछा कि आप भगवान को मानते हैं? तो दर्शक कुछ तो बोले मानते हैं, कुछ बोले नहीं मानते। तो उन्होंने कहा अच्छा नहीं मानते, मैं उनसे एक प्रश्न पूछता हूँ कि आप बिल्डिंग में, एक को उन्होंने खड़ा किया, आप कौन सी मंजिल पर रहते हैं अपने घर पर? बोले मैं फोर्टीन्थ फ्लोर पर रहता हूँ।
बिल्डिंग में। बोले आप नहाते हो? बोला हाँ, बाथरूम में नहाते। बोला पानी कैसे? बोला शावर से आता है। बोला शावर से पानी आता है, कहाँ से आता है? बोला टंकी से आता है। बोला टंकी में कहाँ से आता है? बोला नीचे पानी होता है पाइपलाइन में, उससे पंप से फेंकते हैं वो, या टैंक होता है बड़ा सा, टैंक में पानी भर जाता है, उससे पंप से ऊपर फेंकते हैं। और ठीक है, बिल्कुल ठीक। अब आप एक बात बताओ, नारियल का पेड़ कभी आपने देखा है? पचास फीट ऊंचा होता है, चालीस फीट पचास फीट ऊंचा होता है, होता है। नारियल के, नारियल के अंदर पानी होता है, वहाँ कौन सा पंप लगा होता है जिससे कि नारियल में पानी पहुँच जाता है? अब वो आदमी की बुद्धि फेल कर गई, बोला ये तो मुझे नहीं मालूम, हमारी, हमारी टंकी में पानी पंप से जाता है। अरे तुम्हारी टंकी में पंप से जाता है, लेकिन जितने नारियल के पेड़ आप कभी शायद आपको जाने का मौका मिला हो, नहीं तो किसी वीडियो में देखिएगा या नहीं किसी मित्र से पूछिएगा, जो बम्बई से लेकर कोस्ट लाइन चलती है केरला तक और केरला से चलती है पुरी तक, नारियल ही नारियल के पेड़ हैं सारे में, नारियल ही नारियल के पेड़ हैं और भरे हुए होते हैं सब पानी से लबालब। जरा सा काटो तो पिचर करके पानी पिचकारी मारता है। नारियल को अगर कोई जो उनके पास बढ़िया वाला चाकू होता है, ऐसे जब काटते हैं और थोड़ा कट जाए ज़्यादा, पानी की जगह तक पहुंच जाए, तो नारियल में से पानी पिचकारी मार के बाहर निकलता है। ये किसने भरा है, कौन सा पंप लगा रखा है वहाँ जिससे वो नारियल में इतना पानी आ जाता है? ये कौन, कौन पानी भेज रहा है वहाँ, कौन से पंप है? भगवान हैं, इसके सबूत हमको बहुत सारे मिलते हैं। बर्फ़ के इलाकों में लोग रहते हैं, ठंड जब यहाँ सर्दी पड़ती है तो बड़ी ठंड है, बड़ी ठंड है, बड़ी ठंड है, कांपते रहते हैं, बड़ी ठंड है। और वो लोग जो माइनस ज़ीरो में रहते हैं, माइनस चालीस, माइनस तीस में रहते हैं, हमारे देश के भारत के नौजवान माइनस पचास पर रहते हैं, सियाचिन के इलाके में माइनस पचास पर रहते हैं। वो कैसे रहते हैं, कैसे जीवित रहते हैं? हम तो जरा सा पाँच डिग्री छः डिग्री हो जाए, बड़ी ठंड है, बड़ी ठंड है, नाचते रहते हैं, रजाई में घुस जाते हैं, चाय लाओ, गरम लाओ। उनको कौन सा चाय लाने वाला कोई है वहाँ बॉर्डर पर? चाय तो जब मिलती है, टाइम होता है तब मिलती है, जाना पड़ता है और फिर वापस अपनी ड्यूटी पर। वहाँ थोड़ी चाय है, गरम कोई चीज़ है हर समय खाने को। हम तो दिन भर खाते हैं। एक आपको मजाक भी बात बताऊं, जब कभी हम ये हमारे चल रहा होता है लैपटॉप, कभी आप देखना इसमें तीन लिंक खुले हुए हैं और लिंक्स में काफ़ी लोग कुछ खा रहे होते हैं, कोई चाय पी रहा होता है, उनको वीडियो बंद करना नहीं आता, वॉइस तो बंद कर देते हैं, वो वीडियो बंद करना नहीं आता, वो दिख रहे होते हैं। तो ऐसा लगता है कि आदमी दिन भर खाता है, सत्संग में भी खाता है, सुबह भी खाता है, दोपहर को भी खाता है, रात को भी खाता है, सत्संग में भी खाता है, खाता है और पीता है। और वो लोग जो सर्दी में रहते हैं बहुत ज़्यादा माइनस में, हर समय खाने को नहीं मिलता, टाइम से मिलता है बस, वो कैसे जीते हैं? खैर, भगवान ये कह रहे हैं कि तुम सिद्धि और असिद्धि में कर्म के फल की चिंता मत करो, तुम अपना कर्तव्य कर्म करो और जब तुम सेवा मानकर करोगे तो तुमको कभी तकलीफ नहीं होगी, दुख नहीं होगा। जिसके साथ भगवान होते हैं उसको डर कैसा। आपके साथ रात के टाइम एक पुलिस वाला चलता हो, आपके जानकार, थाने से आपको एक पुलिस वाला दे दिया गया, वो आपका जानकार है, आपके साथ चल रहा हो, अब आपको डर लगेगा। कहावत है इसमें, जब सैया भय थानेदार तो अब डर काहे का। समझते हैं? नहीं समझते किसी और से पूछ लीजिएगा। सेवा मानकर जब हम कर्म करते हैं तो समता रहती है उसमें, और मैं करता हूँ ऐसा मानकर करते हैं तो फल की इच्छा रहती है, वहाँ समता नहीं रहेगी। मन के अनुकूल फल निकला तो सुख, और मन के प्रतिकूल फल निकला तो दुख। तो सुख दुख द्वंद्व, द्वंद्वी जोड़ा कहते हैं इसको। सुख दुख दोनों लगे रहते हैं, कभी सुख है कभी दुख है, कभी मान है कभी अपमान है, कभी सर्दी है कभी गर्मी है, कभी लाभ है कभी हानि है, कभी जीवन है कभी मरण है। ये द्वंद्वी जोड़े हैं, ये चलते रहते हैं। इस समत्व रूप बुद्धि योग से सकाम कर्म अत्यंत ही निम्न श्रेणी का है। भगवान कह रहे हैं जो तुम फल की इच्छा रखकर जब काम करते हो ना, वो निम्न श्रेणी का, नीची श्रेणी का है। तो तुम बुद्धि योग का आश्रय ग्रहण करो, तुम समता में स्थित होकर कर्म करो। फल के हेतु बनने वाले अत्यंत दीन होते हैं, जो फल की चाहना करते हैं वो ऐसे हैं जैसे भिखारी। वो बार-बार सुखी दुखी होते रहते हैं, बार-बार सुखी दुखी होते रहते हैं, क्योंकि फल हमारे हिसाब से निकले ऐसा संभव नहीं है। वो दुखी होते रहते हैं। जो समबुद्धि युक्त पुरुष होते हैं वो पुण्य और पाप दोनों को इसी लोक में त्याग देते हैं, उनसे मुक्त हो जाते हैं। वो उनका ना पुण्य बनता ना पाप बनता। जब फल की इच्छा हमको होती है तो हमारे पुण्य बनते हैं, हमारे पाप बनते हैं। जब हमें फल की इच्छा होती है, हम कोई काम करते हैं, पैसे की लालसा पाप का आचरण कराती है।
फल क्या चाहिए हमें? पैसा। अब बाई हुक और क्रुक सही तरीके से या गलत तरीके से पैसा कमाना है तो पाप बनेगा, पाप का आचरण होगा। पैसा तो यहीं रह जाएगा दुनिया में, हमारे साथ पाप कर्म जाएंगे और हमको आगे भोगने पड़ेंगे। हो सकता है इसी जन्म में, कुछ समय बाद, कुछ साल बाद, या अगले जन्म में, या नरक मिले, कुछ भी हो पता नहीं। पर कर्म का फल फिर जब भोगना पड़ता है तो आदमी कहता है मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों, मेरा ही नुकसान क्यों, मेरे वाला क्यों मर गया, मेरे साथ क्यों प्रॉब्लम हो गई। जब कर रहा था तो मान नहीं रहा था। हम नहीं मानते, हम जो चाहेंगे करेंगे, करो जो चाहे करो, बाद में रोना मत, चिल्लाना मत, परेशान मत होना, फिर जो हो सो होने देना। जो समबुद्धि से युक्त ज्ञानी जन होते हैं, जिनमें समबुद्धि होती है, समता होती है, समभाव में रहते हैं, वो कर्मों से उत्पन्न होने वाले फल को यहीं पर त्याग देते हैं। उनको कोई बंधन नहीं होता, वो मुक्त हो जाते हैं, निर्विकार परम पद को प्राप्त होते हैं, यानी भगवान से मिलकर एक हो जाते हैं, क्योंकि उनको कोई कामना नहीं थी जीवन में कि मेरे हिसाब से फल निकले। सेवा करते रहे जीवन भर। हम तो जो भी काम करते हैं भगवान आपका काम करते हैं, हम तो आपकी सेवा करते हैं, आपके दिए जनों की सेवा करते हैं, आपका संसार है उसमें हम सेवा करते हैं। जब मैं ये बातें कहता हूँ, ये संसार भगवान का है, हम भगवान के संसार में रहते हैं, भगवान के जनों का काम करते हैं, संसार की सेवा करते हैं, भगवान का दिया प्रसाद पाते हैं, भगवान के दिए प्रसाद से भगवान के जनों की सेवा करते हैं। सब कुछ भगवान का है, हम भी भगवान के हैं। तो लोग इसको नाम दे देते हैं, पंचामृत बोल रहे हैं। मैंने आज तक पंचामृत नाम यूज़ नहीं किया है और अभी भी मेरा करने का भाव नहीं है पंचामृत नाम यूज़, पर क्योंकि लोग कहते हैं तो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको कि किन्हीं भी बातों को नाम मत दीजिए, अपने जीवन में लगाने का प्रयास कीजिए। मेरा जीवन तो सेवा के लिए है, ये भाव हमारा हो गया। अब सब काम जो भी हो रहे हैं हमको लगेगा सेवा हो रही है, सेवा हो रही है, सेवा। सेवा में सबसे बढ़िया बात क्या है कि पाप कर्म नहीं बनता है।
पुण्य कर्म नहीं बनता है। अब आप कहेंगे वाह, सारी दुनिया चाहती है पुण्य बने। देखिए, निष्काम कर्म का फल अनंत है, ऐसा गीता में भगवान ने कहा है। अनंत है, बहुत अधिक है। सकाम कर्म का फल एक का एक या एक का दस, बस। एक का एक या एक का दस, बस। और निष्काम कर्म का फल अनंत होता है, भगवान की भाषा है, मैं नहीं कह रहा। तो फल को त्याग कर जब हम कर्म करते हैं, फल की इच्छा को त्याग कर जब कर्म करते हैं, तो वह सेवा के अंतर्गत आता है। दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, जीवन में दुख आ जाए तो वो परेशान नहीं होता। सुखों की प्राप्ति में सर्वथा निष्प्रय है, सुख आए तो कहता है ठीक है, जैसी भगवान आपकी मर्जी। जिसके राग, भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, मन से मिलिए, अपने वालों के प्रति स्नेह रखिए तो राग होता है। राग बांधने वाला है, बंधन का कारण है, जन्म मरण में ले जाता है। और राग होने से भय होता है कि मेरे वाले को कुछ हो ना जाए, और मेरे वाले को कुछ होता है तो क्रोध आता है। मेरी चीज को कुछ होता है तो क्रोध आता है। राग से क्रोध है, राग से ही भय है, राग से ही क्रोध है। मेरे वाला, मेरी चीज, मेरा पैसा, अब मेरे पैसे को कोई लेने की कोशिश करेगा, मान लीजिए कोई बंदूक दिखा के लेगा तो भय होगा। कोई छीनने की या बेईमानी करके हमारे पैसे को हड़पने की कोशिश करेगा तो क्रोध आएगा। देखिए, बात तो सब नेचुरल है, उदाहरण से बात समझ में आती है कि जितना हम राग करेंगे संसार से, कुछ भी डिस्टर्ब होने पर या तो भय आएगा या क्रोध आएगा। और अगर राग नहीं है, प्रेम है, घर है भगवान का है, प्रेम है, पैसा है भगवान का दिया हुआ है, प्रेम है, ठीक है, है तो ठीक है, सबकी सेवा के लिए। भोजन प्रसाद है, बहुत अच्छा है, बहुत शुक्राना है, सबकी सेवा के लिए, हम भी खाएंगे, सब खाएंगे, सेवा हो रही है। घर परिवार है, सब लोग हैं, सेवा होती है। राग नहीं है, राग नहीं है, सेवा होती है। देखो, सेवा मानकर करोगे तो भय नहीं होगा आपको।
ये पॉइंट नोट करने की होती है सबके लिए। आप सेवा मान के करोगे तो आपको कभी भय नहीं होगा कहीं भी। आप अपना मान के करोगे तो आपको भय होगा, छूटने का भय होगा, या तो वो मर जाएगा या आप मर जाओगे, एक तो मरेगा ही या दोनों मर जाएँगे। फिर क्या करोगे, कब सिमरोगे राम, भजन तो सब चला गया। तो राग मत करो, प्रेम करो, सेवा करो। यहाँ भगवान ने ये दूसरे अध्याय का फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवेंथ श्लोक है। 56 में भगवान कह रहे हैं, दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, सुखों की प्राप्ति में जो सर्वथा निष्प्रय है तथा जिसके राग, भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, ऐसा मुनि स्थिर बुद्धि कहा जाता है। ये मुनि होता है ये। तो राग को छोड़िए, प्रेम को पकड़िए, सकाम कर्म को छोड़िए, सेवा को पकड़िए। काम फिर भी वही करेंगे हम, नाम बदल दिया। पहले कहते थे मेरा काम है, घर का काम है, पेट के लिए करते हैं, रोटी के लिए करते हैं, बच्चों के लिए करते हैं, ये सब चेंज कर दिया, सेवा करते हैं। पेट के लिए, रोटी के लिए, बच्चों के लिए मत कहिए, ऐसे अच्छा नहीं लगता है। जो भी काम करते हैं सेवा के लिए करते हैं। हम तो सेवा कर रहे हैं, सेवा हो रही है, सेवा हो रही है, सेवा हो रही है, सेवा हो रही है, सेवा करो। आप मेरापन करोगे, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ जो मेरापन करते हैं, डिस्टर्ब होते हैं और डिस्टर्ब करते हैं, डिस्टर्ब करते भी हैं और डिस्टर्ब होते भी हैं। राग आपको सिर्फ डिस्टर्ब कराएगा, कुछ नहीं देगा, आपको भी दूसरों को भी, और दूसरे लोग परेशान हो जाते हैं। आपको, आप, आपको याद होगा, देखा होगा, वो घर की जो पुरानी माताजियाँ जिनमें बड़ा भारी लाड़ करती थी बच्चों का, मेरा बच्चा मेरा बच्चा, जरा कुछ डिस्टर्ब होता था मार परेशान हो जाती थी। सेवा करते हैं हम तो, भगवान के बच्चे हैं, भगवान के बच्चों की, भगवान के जनों की सेवा हो रही है। मेरापन करके और फिर खुद डिस्टर्ब भी करती थी। मैं, मैंने काफ़ी बेटों को कहते हुए सुना, जगह जगह शहरों में जब जाया करते थे, 40 साल का लड़का है, 50 साल का आदमी है, ये लोग कहते थे हमारी माँ बहुत डिस्टर्ब करती है हमको, बूढ़ी हो गई है, सठिया गई है, बहुत बोलती है, बहुत डिस्टर्ब करती है। और राग क्या करता है? डिस्टर्ब करता है। आपको डिस्टर्बेंस अच्छा लगता है क्या? तो आप डिस्टर्ब हो, करो राग, डिस्टर्ब करो, डिस्टर्ब हो, राग करो।
देखिए, बात समझनी पड़ेगी, इस दुनिया में मेरा क्या है, आप क्या साथ लाए थे, क्या साथ ले जाओगे। मैं तो ये सोचता रहता हूँ, पहले एक घर में रहते थे, फिर दूसरे में गए, फिर तीसरे में आ गए, लोगों के ट्रांसफ़र होते रहते हैं। एक आंटी बता रही थी थर्टी फाइव ट्रांसफ़र हुए हैं हमारे, गवर्नमेंट जॉब में थे, थर्टी फाइव ट्रांसफ़र, हर साल नया घर, और कभी-कभी तो साल में दो बार नया घर, एक साल में तो तीन बार नए घर चेंज किए हमने, तभी तो थर्टी फाइव बनेंगे। ये हालत है। क्या राग करेंगे, किससे राग करेंगे, कैसे राग करेंगे, राग करके मिलेगा क्या? मेरा घर, वो किस घर को कहें मेरा घर? थर्टी फाइव, पैंतीस घर बदल दिए, किसको कहें मेरा घर? तो जो स्नेह नहीं करता कहीं, जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ, उस उस शुभ या अशुभ वस्तु को प्राप्त होकर न प्रसन्न होता है न द्वेष करता है, उसकी बुद्धि स्थिर है। अब मेरे वाला मेरे हिसाब से चले तो प्रसन्न, और मेरे वाला मेरे हिसाब से न चले तो द्वेष, राग और द्वेष, राग और द्वेष, इसी झूले में आदमी झूलता रहता है। अरे छोड़ो इन बातों को, सेवा हो रही है। और हमारा तो सबसे प्रेम है, सबसे मतलब जहां हमें प्रेम है हमारा, तो हम तो प्रेम की खातिर रहते हैं, हमें कोई, कोई राग नहीं है, हमारे को, हमारे कोई अहंकार नहीं है, प्रेम की खातिर रहते हैं। प्रेम की खातिर रहो, सेवा करो। सेवा करने वाले को थोड़ी बहुत डांट भी पड़ जाए ना, तो जो समझदार होते हैं, सेवा करते हैं, डांट भी पड़ जाए तो उसको उनका ध्यान सेवा पर होता है, कौन क्या कह रहा है इस पर नहीं होता। और राग वाले का सारा ध्यान इसी बात पर होता है क्या कहा, कान लगाकर सुनते हैं, मेरे बारे में तो बात नहीं हो रही, क्या बात हो रही है दो जनों की, मेरे बारे में तो नहीं हो रही, मेरे बारे में तो कुछ नहीं कह रहे। राग है ना, राग वाला शक भी करता है, राग वाला अहंकार भी करता है। सारे अवगुण अगर आप गिने ना, तो राग वाले में सारे अवगुण मिलेंगे आपको, और सेवा वाले में गुण मिलेंगे आपको। वो निर्भय होता है, निष्काम होता है, प्रेमी होता है, हेतु रहित दयालु होता है, बड़े दिल का होता है। और एक बहुत बड़ा फायदा बता रहे हैं भगवान, जो राग रहित हो जाते हैं, सेवा करते हैं, क्या होता है कि विषयों को हम ग्रहण करते हैं दिन रात। विषय सारे विषय हैं, देखना, सुनना, बोलना, सूंघना, काम करना, ये सही है, ये गलत है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये खाऊं, ये ना खाऊं, ये सब विषय हैं, हम ग्रहण करते रहते हैं सारे टाइम। भोगों में प्रवृत्त होते हैं, ये सब विषय हैं। अब कोई दिखावा करने के लिए ऊपर से विषयों का त्याग कर दे, भगवान कह रहे हैं, लेकिन अंदर में उसकी आसक्ति रहेगी, क्योंकि राग वाला व्यक्ति था वो पहले, अब आसक्ति बनी रहेगी उसकी और उसको डिस्टर्ब करती रहेगी वो आसक्ति, दुखी रहेगा जीवन भर। राग वाला व्यक्ति जीवन भर दुखी रहता है। और यहाँ भगवान कह रहे हैं जो स्थित प्रज्ञ हैं, निष्कामी हैं, समता में हैं, फल की चाहना नहीं है, सेवा भाव है, वो क्योंकि उनमें आसक्ति नहीं है तो वो डिस्टर्ब नहीं होते, परेशान नहीं होते और भगवान का साक्षात्कार करते हैं ऐसे लोग। वो भगवान को पाते हैं, भगवान के दर्शन पाते हैं, उनकी सारी कामनाएँ निवृत्त हो जाती हैं, उनका सारी आसक्ति और अहंकार निवृत्त हो जाते हैं, वो भगवान तक पहुँच जाते हैं। निष्काम कर्म करता हुआ मनुष्य मुझे ही प्राप्त होता है अर्जुन। तो हम निष्कामी बने। गुरु के पास जब हम पहली बार गए थे, पहले ही दिन हमने सुना कि तुम्हारा जीवन निष्कामी बने। संकल्प करो गुरु के सामने बैठकर कि मेरा जीवन निष्कामी बने। फिर घबराना मत, फिर डरना मत, फिर परेशान मत होना। पुरानी आदतें तुम्हारी, उन पर चोट पड़ेगी, पुरानी आदतों पर तुम्हारे चोट पड़ेगी, घबराना मत। प्रकृति तुमको निष्कामी बनाएगी, तुमको बड़े दिल का बनाएगी, तुमको विराट बनाएगी, बड़ी फीलिंग मिलाएगी, सेवा आएगी सामने। सकामी लोग हटते जाएँगे तुमसे, तुम्हारा अहंकार तोड़ा जाएगा। घबराना मत, क्योंकि तुम साधारण मनुष्य से महान बनने वाले हो। और जिनकी आसक्ति का नाश नहीं होता, निष्कामी नहीं बनते, उनकी प्रथमन स्वभाव वाली इंद्रियाँ, जबरदस्त स्वभाव वाली इंद्रियाँ उनके मन को बलात् हर लेती हैं। उनका मन हर समय चलता रहता है, उनके प्रश्न होते ही रहते हैं, हमारा मन बहुत चलता है, हमारा मन बहुत चलता है। तो कारण है कि हम सकामी हैं, हम स्वार्थी हैं, अपने बारे में सोचते हैं या कर्म के फल की इच्छा की चाहना है, कुछ न कुछ मन में चाहनाएँ हैं, कामनाएँ हैं, सकामता है, आसक्ति है, लगाव है, राग है। तो बात निकली कि निष्कामी बने। प्रश्न है, परमात्मा प्राप्ति के लिए किस योग्यता की आवश्यकता है? भगवान कैसे प्रसन्न होते हैं? भगवान को प्रसन्न करना हो, पाना हो तो क्या योग्यता होनी चाहिए? इसके लिए एक मेन योग्यता है प्रेम। भगवान के लिए अतिशय प्रेम, तड़प, बेचैनी, भगवान की चाहना, भगवान मिले ऐसी लगन। प्रभु प्रेम की लगन में दिन रात बीत जाए, ऐसी लगन लगे फिर होश भी ना आए। कहने का तात्पर्य यह है, सब लोग ऐसा नहीं कर सकते। तात्पर्य यह है, भगवान से प्रेम हमको भगवान तक पहुंचाता है। आसान शब्दों में कहें तो भगवान से प्रेम हमको भगवान तक पहुंचाता है। दूसरा, कोई माता जी ने अपनी ग्रैंड डॉटर की बात पूछी है कि हमारी, हमारे घर में जो पोती है वो गोपाल जी की सेवा करती है, परिवार में सहयोग भी देती है, हर चीज़ लड्डू गोपाल जी से शेयर करती है, बात करती है, स्कूल की फ्रेंड्स की भी बात करती है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत शुक्राने गाते हैं। लेकिन वो जब प्रश्न करती है तो ये करती है कि दादी ये, ये गोपाल जी मेरी बात कहाँ सुनते हैं, वो कभी जवाब ही नहीं देते। अपनी तरफ से उसे समझाती हूँ कि वो सुनते हैं पर वो सेटिस्फाई नहीं होती। अब यहाँ एक प्रश्न बनेगा, क्या हम सेटिस्फाइड हैं कि भगवान हमारी सब बात सुनते हैं, भगवान सर्वत्र हैं, सर्वव्यापक हैं, सब कुछ भगवान बने हैं, सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोई, सबे घट राम बोले, राम बिना को बोले रे। ये गुरु ग्रंथ साहब के शब्द बता रहा हूँ आपको। सबे घट राम बोले, राम बिना को बोले रे, सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोई। एक ओंकार, आज सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। वो परमात्मा पहले भी था, आज भी है, आगे भी रहेगा, वही सत्य है, वही रहने वाला है। बाकी ये सब जगत जो सपना और पेखना, ऐसे जग को जान। जैसे सपना देखते हैं हम, ऐसे ही जगत है। आँख खुली है, जगत का सपना दिख रहा है, एक दिन आएगा आँख बंद हो जाएगी, खेल खत्म, जगत सब खत्म। सपने की तरह है, बड़ा सपना है ये। रात का सपना छोटा होता है, ये बड़ा सपना होता है दिन का।
तो गुरु हमको पक्का कराते हैं, यहाँ मत करियो, जैसे वो कहते हैं ना, किसी से दिल मत लगाइयो, टूटेगा। शीशा हो या दिल हो, आखिर टूट जाता है। कहने का भाव ये है कि अब देखिए, अब यहाँ शब्दों को मत पकड़िएगा या भाव को पकड़िएगा। प्रेम करो तो भगवान से करो, दिल है दिलबर के लिए दर दर पे लुटाया नहीं जाता। ये दिल है अमानत सतगुरु की, दर दर पे लुटाया नहीं जाता। ये भगवान से प्रेम करने के लिए हमको भाव मिले, संसार से नहीं। संसार में तो सेवा करनी है और प्रेम करना भी है तो करो। आप कहते हो भगव-, हाँ भगवान से प्रेम ठीक है, पर संसार में भी तो हमारा प्रेम होता है, कोई दिक्कत नहीं है, करो, निष्काम करो, निष्काम प्रेम करो, बदले में हमको नहीं चाहिए कुछ। मेरा प्रेम है, मेरा स्वभाव है प्रेम करने का, मैं क्या करूं तो करो, बदले में मत चाहना कि ये भी प्रेम करे। अब करे करे, न करे न करे, क्या कर सकते हैं। हमारा स्वभाव है प्रेम करने का, करो। अब यहाँ प्रश्न ये था कि गोपाल जी सुनते हैं कि नहीं सुनते हैं। देखिए, गुरु तो ये कहते हैं कि भगवान सब सुनते हैं, क्योंकि वो हाजरा हजूर हमारे चारों तरफ ओत प्रोत सर्वत्र हैं, चित घन। व्याकरण कहता है अध्यात्म का कि वो चित घन हैं, ठसा ठस भरे हुए हैं, सर्वत्र सर्वव्यापक हैं और वही निराकार साकार हो गए हैं। इसका मतलब सब कुछ वही बने हैं, उनके अलावा कुछ नहीं है। तो हम जो बोल रहे हैं वो सुन नहीं रहे क्या? आप बताओ, जब सर्वत्र हैं भगवान तो हम जो बोल रहे हैं वो सुन नहीं रहे क्या? प्रश्न का जवाब दो। अब बच्ची सेटिस्फाई होती है नहीं होती है वो तो देखिए एज के साथ बच्चे जब बुद्धि विकसित होती है तभी वो समझ पाते हैं। अभी तो आप बस इतना ही कह दीजिए कि बेटा भगवान सुनते हैं। किन्हीं ने अपनी बात लिखी है कि एक बार हम कन्हैया को रात में सुलाना भूल गए, तो रात को ढाई बजे आँख खुली तो अंदर से एक आवाज़ आई कि आज मुझे नहीं सुलाया। तो देखा उधर कन्हैया के वहाँ जहाँ बैठे होते थे वो, तो देखा आज वो बैठे रह गए। तो ये देखकर अंदर में बहुत दुख हुआ, पश्चाताप हुआ। ऐसा महसूस हुआ जैसे एक माँ अपने बच्चे से कितना प्रेम होता है, बच्चे को सुलाए बिना सो नहीं सकती माँ। और हमारा भगवान से कैसा प्रेम है कि हम उनको बिना सुलाए सो गए। तो ऐसा ही प्रेम नहीं है हमारा, तो अनन्य प्रेम की बात चलती है भक्ति में, वो कैसे होगा? घटना बार बार याद आती है, दुखी करती है, कैसे करें? देखिए, जब कोई गलती हमसे हो जाती है ना, तो दे आर लर्निंग लेसन्स, सीखने की स्टेप्स हैं वो।
स्टेपिंग स्टोन्स हैं। सीखें, हम सीखें। गलती मनुष्य से हो जाती है, कोई बात नहीं, पर उस गलती को ठीक करें, सीखें, अब आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। फिर कुछ और गलती होगी, फिर कुछ और होगी, कोई बात नहीं, आप सीखते जाओ। आदमी सीख सीख कर ही महान बनता है, कोई आदमी महान पैदा नहीं होता है। कोई सौ साल में एक बॉर्न ग्रेट के लिए कहा गया है, दे आर बॉर्न, मतलब in a century, one person in a century, ऐसे बोला गया है। एक कहावत है, कोई बात नहीं, होते होंगे बॉर्न ग्रेट होते होंगे, पर हमें तो नहीं पता, हम लोग तो सब मेहनत से बनते हैं। जो साधारण सब लोग हैं ये तो मेहनत से बनते हैं, ये तो कोई बॉर्न ग्रेट नहीं होते। बॉर्न ग्रेट अलग होते हैं, उनकी बात क्या करनी, वो तो हैं ही बॉर्न ग्रेट। अब क्या करें, हम तो नहीं हैं, अब हम क्या करें, मेहनत करो, गलतियां करो, सीखो, आगे बढ़ो। प्रश्न है, परमार्थ में थोड़ा सा ऊपर उठते हैं फिर नीचे आ जाते हैं, कोई परिस्थिति ऐसी आती है फिर नीचे कर देती है, क्या करें? देखिए, हमने कोई अभ्यास पकड़ा, थोड़े दिन अच्छा चला, फिर नहीं हो पाया, कोई कारण आ गया, कोई परिस्थिति आ गई, फिर हम नीचे आ गए, अभ्यास कम हो गया, अब उतना नहीं होता जितना पहले पकड़ा हुआ था हमने। क्या करें? देखिए, तो जीवन है, इसमें अप्स एंड डाउन्स चलते रहते हैं, संसार में भी चलते हैं, अध्यात्म में भी चलते हैं। अध्यात्म के लिए ऐसा क्या कहा गया है कि भागवत जी में ये प्रसंग आया है कि जब कोई सोचता है आज मैं कथा के लिए जाऊंगा, कथा सुनने के लिए, आज वहाँ कथा हो रही है हमारे शहर में, मैं जाऊंगा, तो कलयुग उसको आके घेर लेता है। तरह तरह के काम आ जाएंगे, परेशानियां आ जाएंगी, कोई झंझट आ जाएगा। कुछ अपनी आप बीती सुना सकता हूँ आप लोगों को, कहना मत किसी से, पहले आप वायदा करो किसी से नहीं कहोगे। मुझे वो याद है वो दिन, हम कहीं दूसरे शहर में सत्संग के लिए जाया करते थे, काफ़ी समय हो गया। ये उन दिनों की बात है जब कोई भी आगे बढ़ता है, सत्संग में लगता है और आगे बढ़ता है, वो चाहता है कि मैं एक अच्छा काम करूं या मैं एक अच्छा इंसान बनूं या मैं भगवान में लगूं। भगवान में लगूं तो प्रकृति टेस्ट लेती है। जब सत्संग के वो दिन आते थे, कहीं जाना है, कोई शिविर करना है, और कई परेशानियां आ जाया करती थी।
उस समय मेरा ध्यान नहीं जाता था, मैं सोचता था कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, करते कराते करते कराते खैर शिविर हो जाता था। कई शिविर जब बीत गए तो मेरे मन में ये बात आई, भगवान ये क्या बात है, हम तो आपका काम करते हैं, हम तो आपके लिए निकलते हैं, हम तो शिविर के लिए निकलते हैं और ये परेशानियां आ जाती हैं। तो अंदर से ही गुरु की एक वाणी की आवाज़ आई कि जब भी तुम अच्छे काम के लिए बढ़ोगे तो कलयुग तुम्हें टेस्ट करेगा, घबराना मत। ठीक, तो ये होता है, आप चिंता ना करें, लगे रहो। ब्रैकेट में मुन्ना भाई। प्रश्न है, जैसे सत्संग में पॉइंट चलता है, सब भगवान के रूप हैं, सभी से प्रेम से नम्रता से बात करनी चाहिए, करते भी हैं, पर सामने से कोई खराब तरीके से बोलता है तो बहुत बुरा लगता है। वाह, कर्म के फल की इच्छा है, मैं अच्छे से बोलूं तो सामने वाला भी अच्छे से बोले। अपनी कमी ढूंढते भी हैं, पर कभी-कभी अपनी गलती समझ नहीं आती कि हम कहाँ गलत थे। मन में ये बात आती है कि हम तो अच्छे से बोल रहे थे, फिर ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं। भगवान जी इस बात से कैसे ऊपर उठे। देखिए, सबका स्वभाव होता है। संत जी बिच्छू को पानी में से बाहर निकाल रहे थे और जब वो निकालने का प्रयास करते तो बिच्छू उनको डंक मार देता और फिर छूट जाता पानी में। <clears throat> संत जी फिर पकड़ते, बाहर निकालने की कोशिश करते, वो डंक मारता, फिर छूट जाता पानी में। किनारे पे खड़े एक आदमी ने कहा, महाराज क्या कर रहे हो, ये तो बिच्छू है, डंक मारेगा। तो बाबा जी ने कहा, बेटा मैं एक संत हूँ, ये बिच्छू है, मैं एक संत हूँ, ये अपना काम कर रहा है, मैं अपना काम कर रहा हूँ। अब आप ये मत सोचना कि उन्होंने अपने लिए संत कह दिया। हम तो कहते हैं हम गुरु के बच्चे हैं, हम तो सारे ही लोग कहते हैं हम गुरु के बच्चे हैं, हमारे यहाँ कोई संत वंत नहीं मिलेगा, हमारे यहाँ कोई महानुभा महा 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 क्या महापुरुष या जो भी कहिए, हमारे यहाँ नहीं है, हम सब भगवान के बच्चे हैं। आप कहेंगे क्यों महापुरुष नहीं है हमारे यहाँ कोई? क्या करोगे महापुरुष का, कमियां ढूंढोगे? हैं, पेंटिंग लगा दें एक महापुरुष की, लिख दें कमियां निकालो, क्या करना? हमको तो गुरु की बातों को ग्रहण करना है और अंदर में सच्चे बनना है, भगवान से प्रेम बढ़े हमारा। करने वाला काम करें ना, महापुरुष बन के क्या करोगे, किसको दिखाना है, मेडल लेना है, तस्वीरें टंगवानी है, हार फूल मालाएं टंगवानी है, क्या करना है, क्या मिलेगा? मरेगा नहीं महापुरुष, मरेगा वो भी एक दिन, खाली हाथ जाएगा, खाली हाथ आया था खाली हाथ जाएगा, लेकर साथ कुछ नहीं जाएगा। आप कहेंगे अच्छे कर्म नहीं जाएंगे उसके साथ, तो जाएंगे तो उसके साथ जाएंगे, हमें क्या मिलेगा? मिठाई की दुकान वाले पर बहुत सारी मिठाई रखी है, हमारे पास क्या है? तो छोड़ो इन बातों को, हम गुरु की बात को सुने, समझें, अपने जीवन में लाएं। ये तो आ, अपनी गलती समझ नहीं आती और वो ऐसा करते हैं, वो ऐसा करते हैं, छोड़ो आप। आप एक अच्छा इंसान बनो या सच्चा इंसान बनो, नेक इंसान बनो, भगवान में लगो, आप भगवान का नाम लो, भगवान को याद करो, आपको जो अच्छा लगता है भगवान का नाम लीजिए, भगवान को याद करिए, भगवान से प्रेम बढ़े हमारा। जो जैसे कर रहा है उसको करने दो, हम क्या कर सकते हैं। कोई नहीं सुनता हमारी, कोई नहीं मानता हमारी, इस संसार में सब बढ़िया है, सब बढ़िया है, सब ठीक है। चलिए हम लोग गहरी सांस ले लेते हैं। चार बार गहरी सांस लेंगे। स्टार्ट करते हैं। और भगवान के शुक्राने हैं।
कुछ लोग जल्दी ले पाते हैं, कुछ लोग देर में ले लेते हैं, कुछ सबका अपना अपना होता है, कोई कंपैरिजन मत करिएगा किसी से। तुम्हारी तो चार हो भी गई, मेरी तो अभी हो रही हैं, कोई कंपैरिजन नहीं है। हर व्यक्ति अपने में स्पेशल एंड यूनिक है, हर व्यक्ति डिफरेंट है, हर व्यक्ति बहुत अच्छा है। हम सब भगवान के बच्चे हैं, हम सब बहुत अच्छे हैं। बस खराब बातों से बचिए जो आज आज चली, जैसे राग नहीं करना चाहिए, क्योंकि राग के साथ द्वेष मिला रहता है, राग से भय होता है, क्रोध आता है। तो वो जो चीज़ें हैं जो हमारे जीवन को ख़राब करती हैं, उनको हम जीवन से निकालें, बुराइयों का त्याग करें, किसी को बुरा करके ना देखें, सब काम भगवान के लिए करें, खूब सेवा भाव हो, प्रेम का भाव हो। नहीं होता ज़्यादा कोई बात नहीं, मानसिक करिए, मानसिक सेवा करिए। कुछ जो आप चाहें, जो आपको अच्छा लगता है, मानसिक रूप से सेवा करिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये करो कि ये करो ये करो, कोई नहीं, जो आपको अच्छा लगता है मानसिक रूप से सेवा करिए। आप कहते हैं हम तो वैसे कर सकते हैं, फिजिकली, फिजिकली करिए, पैसे से कर सकते हैं पैसे से करिए, जैसे कर सकते हैं आप करिए, सबकी सेवा करिए। नहीं होती कोई बात नहीं, शुद्ध भाव रखिए। ये भी नहीं होता कोई बात नहीं, ये तो रख सकते हैं, हे नाथ मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं, हे भगवान, हे नाथ, हे प्रभु, हे दीनबंधु दीनानाथ, आप दयालु हैं, कृपालु हैं, करुणा निधान हैं, मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं। गुरु भगवान के शुक्राने हैं।